पागल को इंगलिश में कहते हैं mad और insane हाना अब पागलपन को इंगलिश में क्या कहते हैं lunacy क्या कहेंगे lunacy आने होता है पागलपन हाना don't do lunacy पागलपन मत करो don't do lunacy lunacy आने होता है पागलपन प्रनन्सियेशन आपका बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए second example देखिए lunacy has been entered into this place as everyone is acting like insane lunacy क्या होई इस place में entered हो चुकी है क्यों क्यों क्योंकि everyone is acting like insane हर कोई एक्ट करना insane की तरह है तो यहाँ पागलपन बहुत हो रहा है यहाँ पागलपन entered हो चुका फ्रेंड्स example को देखिए example को समझ जीए आपको word याद हो जाएगा English word याद हो जाएगा और आप उसे use कर सकोगे मेरे example ऐसे ही होते है ताकि आप अपने words use कर सको अब मिलते नए वीडियो में नए word के साथ तब तक अमना ध्यान रखिए bye bye take care and all the very best